C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar.
पाठ चार, Haar की जीत, पृष्ठ संख्या तैंतीस। माँ को अपने बेटे और Kisaan को अपने लहलहाते खेत देखकर जो Aanand आता है, वही Aanand Baba Bharti को अपना Ghoda देखकर आता था। भगवत भजन से जो समय बचता, वो घोड़े को अर्पण हो जाता। वो Ghoda बड़ा सुंदर था, बड़ा बलवान। उसके जोड़ का Ghoda सारे इलाके में न था। Baba Bharti उसे Sultaan कहकर पुकारते, अपने हाथ से खरहरा करते, खुद दाना खिलाते और देख देख कर प्रसन्न होते थे। उन्होंने रुपया, माल, असबाब, Jameen आदि अपना सब कुछ छोड़ दिया था। यहाँ तक कि उन्हें नगर के जीवन से भी Ghrina थी। अब गाँव से बाहर एक छोटे से मंदिर में रहते और भगवान का भजन करते थे। मैं Sultaan के बिना नहीं रह सकूँगा। उन्हें ऐसी Bhranti सी हो गई थी। वे उसकी चाल पर लट्टू थे। कहते, ऐसे चलता है जैसे मोर घटा को देखकर नाच रहा हो। जब तक Sandhya समय Sultaan पर चढ़कर आठ दस मील का चक्कर ना लगा लेते, उन्हें चैन ना आता।
इस पृष्ठ पर निचले भाग में एक घोड़े को संभालते हुए एक संत का चित्र है। संत बड़े मृदुल भावी हैं, जो अपने Sultaan नाम के घोड़े को दिल से चाहते हैं।
पृष्ठ संख्या चौंतीस। Khdak singh उस इलाके का प्रसिद्ध डाकू था। लोग उसका नाम सुनकर कांपते थे। होते होते Sultaan की Kirti उसके कानों तक भी पहुँची। उसका हृदय उसे देखने के लिए अधीर हो उठा। एक दिन वो दोपहर के समय Baba Bharti के पास पहुँचा और नमस्कार करके बैठ गया। Baba Bharti ने पूछा, Khdak singh, क्या हाल है? Khdak singh ने सिर झुकाकर उत्तर दिया, आपकी दया है। कहो, इधर कैसे आ गए? Sultaan की चाह खींच लाई। Vichitra जानवर है, देखोगे तो प्रसन्न हो जाओगे। मैंने भी बड़ी Prshnshaa सुनी है। उसकी चाल तुम्हारा मन मोह लेगी। कहते हैं देखने में भी बहुत सुंदर है। क्या कहना, जो उसे एक बार देख लेता है उसके हृदय पर उसकी छवि अंकित हो जाती है। बहुत दिनों से अभिलाषा थी, आज उपस्थित हो सका हूँ। Baba Bharti और Khdak singh दोनों Astbal में पहुँचे। बाबा ने Ghoda दिखाया। Ghmand से Khdak singh ने Ghoda देखा आश्चर्य से। उसने सैकड़ों घोड़े देखे थे, परंतु ऐसा बांका Ghoda उसकी आँखों से कभी न गुजरा था। सोचने लगा, भाग्य की बात है, ऐसा Ghoda Khdak singh के पास होना चाहिए था। इस Sadhu को ऐसी चीजों से क्या लाभ? कुछ देर तक आश्चर्य से चुपचाप खड़ा रहा। उसके पश्चात उसके हृदय में हलचल होने लगी। बालकों की सी अधीरता से बोला, परंतु बाबा जी, इसकी चाल न देखी तो क्या? Baba Bharti भी मनुष्य ही थे। अपनी चीज की Prshnshaa दूसरे के मुख से सुनने के लिए उनका हृदय भी अधीर हो गया। घोड़े को खोलकर बाहर लाए और उसकी पीठ पर हाथ फेरने लगे। एकाएक उचक कर सवार हो गए। Ghoda हवा से बातें करने लगा। उसकी चाल को देखकर Khdak singh के हृदय पर saanp लौट गया। वो डाकू था और जो वस्तु उसे पसंद आ जाए उस पर वो अपना अधिकार समझता था। उसके पास बाहुबल था। पृष्ठ संख्या 35। आदमी थे और बेरहमी थी। जाते जाते उसने कहा, बाबा जी, मैं ये Ghoda आपके पास न रहने दूंगा। Baba Bharti डर गए। अब उन्हें रात को नींद न आती। सारी रात Astbal की रखवाली में कटने लगी। प्रतिक्षण Khdak singh का भय लगा रहता। परंतु कई मास बीत गए और वो न आया। यहां तक कि Baba Bharti कुछ असावधान हो गए और इस भय को स्वप्न के भय की नाई Mithya समझने लगे। Sandhya का समय था। Baba Bharti Sultaan के पीठ पर सवार होकर घूमने जा रहे थे। इस समय उनकी आंखों में चमक थी, मुख पर प्रसन्नता। कभी घोड़े के शरीर को देखते, कभी उसके रंग को, और मन में फूले न समाते थे। सहसा एक ओर से आवाज आई, ओ बाबा, इस कंगले की सुनते जाना।
इस पृष्ठ के निचले भाग में जो चित्र दिया गया है उसमें Sultaan नाम के घोड़े पर सवार Baba Bharti हैं और उनके सामने है एक कंगला जो कुछ मांग रहा है।
पृष्ठ संख्या 36। आवाज में Kruna थी। बाबा ने घोड़े को रोक लिया। देखा, एक अपाहिज Vriksh की छाया में पड़ा कराह रहा है। देखा, एक अपाहिज Vriksh की छाया में पड़ा कराह रहा है। बोले, क्यों, तुम्हें क्या कष्ट है? अपाहिज ने हाथ जोड़कर कहा, बाबा, मैं दुखियारा हूं, मुझ पर दया करो। रामा वाला यहां से तीन मील है, मुझे वहां जाना है। घोड़े पर चढ़ा लो, परमात्मा भला करेगा।
वहाँ तुम्हारा कौन है? दुर्गा दत्त वैद्य का नाम आपने सुना होगा। मैं उनका सौतेला भाई हूँ। Baba Bharti ने घोड़े से उतरकर अपाहिज को घोड़े पर सवार किया और स्वयं उसकी लगाम पकड़कर धीरे धीरे चलने लगे। सहसा उन्हें एक झटका सा लगा और लगाम हाथ से छूट गई। उनके आश्चर्य का ठिकाना न रहा। जब उन्होंने देखा कि अपाहिज घोड़े की पीठ पर तनकर बैठा है और घोड़े को दौड़ाए लिए जा रहा है, उनके मुख से भय, विस्मय और निराशा से मिली हुई चीख निकल गई। वो अपाहिज डाकू Khdak singh था। Baba Bharti कुछ देर तक चुप रहे और कुछ समय पश्चात कुछ निश्चय करके पूरे बल से चिल्लाकर बोले, जरा ठहर जाओ! Khdak singh ने ये आवाज़ सुनकर Ghoda रोक लिया और उसकी गर्दन पर प्यार से हाथ फेरते हुए कहा, बाबा जी, ये Ghoda अब न दूँगा, परंतु एक बात सुनते जाओ। Khdak singh ठहर गया। Baba Bharti ने निकट जाकर उसकी ओर ऐसी आँखों से देखा जैसे बकरा कसाई की ओर देखता है और कहा, ये Ghoda तुम्हारा हो चुका है, मैं तुमसे इसे वापस करने के लिए ना कहूँगा, परंतु Khdak singh केवल एक प्रार्थना करता हूँ, इसे अस्वीकार न करना, नहीं तो मेरा दिल टूट जाएगा। बाबा जी, आज्ञा कीजिए, मैं आपका दास हूँ, केवल ये Ghoda ना दूँगा। अब घोड़े का नाम ना लो, मैं तुमसे इस विषय में कुछ ना कहूँगा। मेरी प्रार्थना केवल ये है कि इस घटना को किसी के सामने प्रकट न करना। Khdak singh का मुँह आश्चर्य से खुला रह गया। उसे लगा था कि उसे घोड़े को लेकर यहाँ से भागना पड़ेगा, परंतु Baba Bharti ने स्वयं उसे कहा कि इस घटना को किसी के सामने प्रकट न करना। पृष्ठ संख्या सैंतीस।
इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में जो चित्र है, उसमें Khdak singh Sultaan नाम के घोड़े पर सवार है और Baba Bharti घोड़े से उतर गए हैं। दोनों वार्तालाप कर रहे हैं।
इससे क्या प्रयोजन सिद्ध हो सकता है? Khdak singh ने बहुत सोचा, बहुत सिर मारा, परंतु कुछ समझ न सका। हार कर उसने अपनी आँखें Baba Bharti के मुख पर गड़ा दी और पूछा, बाबा जी, इसमें आपको क्या डर है? सुनकर Baba Bharti ने उत्तर दिया, लोगों को यदि इस घटना का पता चला तो वे किसी गरीब पर विश्वास न करेंगे। दुनिया से विश्वास उठ जाएगा। ये कहते कहते उन्होंने Sultaan की ओर से इस तरह मुँह मोड़ लिया, जैसे उनका उससे कभी कोई संबंध ही ना रहा हो। Baba Bharti चले गए, परंतु उनके शब्द Khdak singh के कानों में उसी प्रकार गूंज रहे थे। सोचता था, कैसे ऊँचे विचार हैं, कैसा पवित्र भाव है। उन्हें इस घोड़े से प्रेम था। इसे देखकर उनका मुख फूल की नाई खिल जाता था। कहते थे, इसके बिना मैं ना रह सकूँगा। इसकी रखवाली में वो कई रात सोए नहीं, भजन भक्ति ना कर रखवाली करते रहे। परंतु आज उनके मुख पर दुख की रेखा तक दिखाई न पड़ती थी। उन्हें केवल यह ख्याल था कि कहीं लोग गरीबों पर विश्वास करना न छोड़ दें। पृष्ठ संख्या अड़तीस। रात के अंधेरे में Khdak singh Baba Bharti के मंदिर में पहुँचा। चारों ओर सन्नाटा था। आकाश में तारे टिमटिमा रहे थे। थोड़ी दूर पर गांवों के कुत्ते भौंक रहे थे। मंदिर के अंदर कोई शब्द सुनाई न देता था। Khdak singh Sultaan की बाग पकड़े हुए था। वो धीरे धीरे Astbal के फाटक पर पहुँचा। फाटक खुला पड़ा था। किसी समय वहाँ Baba Bharti स्वयं लाठी लेकर पहरा देते थे, परंतु आज उन्हें किसी चोरी, किसी डाके का भय न था। Khdak singh ने आगे बढ़कर Sultaan को उसके स्थान पर बाँध दिया और बाहर निकलकर सावधानी से फाटक बंद कर दिया। इस समय उसकी आँखों में पश्चाताप के आँसू थे। रात्रि का तीसरा पहर बीत चुका था। चौथा पहर आरंभ होते ही Baba Bharti ने अपनी कुटिया से बाहर निकल ठंडे जल से स्नान किया। उसके पश्चात इस प्रकार जैसे कोई स्वप्न में चल रहा हो, उनके पाँव Astbal की ओर बढ़े, परंतु फाटक पर पहुंचकर उनको अपनी भूल प्रतीत हुई। साथ ही घोर निराशा ने पाँव को मन मन भर का भारी बना दिया। वे वहीं रुक गए। घोड़े ने अपने स्वामी के पांवों की चाप को पहचान लिया और ज़ोर से हिनहिनाया। अब Baba Bharti आश्चर्य और प्रसन्नता से दौड़ते हुए अंदर घुसे और अपने घोड़े के गले से लिपटकर इस प्रकार रोने लगे, मानो कोई पिता बहुत दिन से बिछड़े अपने पुत्र से मिल रहा हो। बार बार उसकी पीठ पर हाथ फेरते, बार बार उसके मुँह पर थपकियाँ देते और कहते थे, अब कोई गरीबों की सहायता से मुँह न मोड़ेगा। थोड़ी देर के बाद जब वो Astbal से बाहर निकले तो उनकी आँखों से आँसू बह रहे थे। ये आँसू उसी भूमि पर ठीक उसी जगह गिर रहे थे जहाँ बाहर निकलने के बाद Khdak singh खड़ा होकर रोया था। दोनों के आंसुओं पर उस भूमि की मिट्टी पर परस्पर मेल हो गया। लेखक सुदर्शन, पृष्ठ संख्या उनतालीस।
लेखक से परिचय। पृष्ठ के इस ऊपरी भाग में एक चौकोर बना है, जिसकी बाईं ओर लिखा है लेखक से परिचय और दाईं ओर उसी लेखक की तस्वीर है। तस्वीर के नीचे लिखा है 1896 से 1983। लेखक से परिचय। ये कहानी Hindi की प्रसिद्ध कहानियों में से एक है और इसे Hindi के प्रसिद्ध लेखक सुदर्शन ने लिखा है। सुदर्शन का वास्तविक नाम बद्रीनाथ भट्ट था। उन्होंने पहली कहानी तब लिखी थी जब ये आप ही की तरह छठी कक्षा में पढ़ते थे। सुदर्शन ने कहानियों के अतिरिक्त कविताएँ, लेख, नाटक और उपन्यास भी लिखे। इसके अलावा उन्होंने अनेकों फ़िल्मों की पटकथा और गीत भी लिखे।
पाठ से, मेरी समझ से, आइए अब हम Haar की जीत कहानी को थोड़ा और निकटता से समझ लेते हैं। क, यहाँ दिए गए प्रश्नों का सटीक उत्तर कौन सा है? उसके सामने तारा बनाइए। एक, Sultaan के छीने जाने का Baba Bharti पर क्या प्रभाव हुआ? एक, Baba Bharti के मन से चोरी का डर समाप्त हो गया। दो, Baba Bharti ने गरीबों की सहायता करना बंद कर दिया। Baba Bharti ने द्वार बंद करना छोड़ दिया। या चार, Baba Bharti असावधान हो गए। अब आपने सटीक उत्तर के सामने तारा बनाना है। दो, Baba Bharti भी मनुष्य ही थे। इस कथन के समर्थन में लेखक ने कौन सा तर्क दिया है? एक, Baba Bharti ने डाकू को Ghmand से Ghoda दिखाया। दो, Baba Bharti घोड़े की Prshnshaa दूसरों से सुनने के लिए व्याकुल थे। तीन, Baba Bharti को घोड़े से अत्यधिक लगाव और मोह था। या चार, Baba Bharti हर पल घोड़े की रखवाली करते रहते थे। ख, अब अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए कि आपने ये उत्तर ही क्यों चुने। पृष्ठ संख्या चालीस।
शीर्षक क आपने अभी जो कहानी पढ़ी है, इसका नाम सुदर्शन ने हार की जीत रखा है। अपने समूह में चर्चा करके लिखिए कि उन्होंने इस कहानी को ये नाम क्यों दिया होगा। अपने उत्तर का कारण भी लिखिए। ख, यदि आपको इस कहानी को कोई अन्य नाम देना हो तो क्या नाम देंगे? आपने ये नाम क्यों सोचा, ये भी बताइए। ग, Baba Bharti ने डाकू Khdak singh से कौन सा वचन लिया?
पंक्तियों पर चर्चा। कहानी में से चुनकर कुछ वाक्य यहाँ दिए गए हैं। इन्हें ध्यान से पढ़िए और इन पर विचार कीजिए। आपको इनका क्या अर्थ समझ में आया? अपने विचार लिखिए। एक, भगवत भजन से जो समय बचता, वो घोड़े को अर्पण हो जाता। दो, बाबा ने Ghoda दिखाया Ghmand से। Khdak singh ने Ghoda देखा आश्चर्य से। तीन, वो डाकू था और जो वस्तु उसे पसंद आ जाए, उस पर अपना अधिकार समझता था। चार, Baba Bharti ने निकट जाकर उसकी ओर ऐसी आँखों से देखा जैसे बकरा कसाई की ओर देखता है और कहा यह Ghoda तुम्हारा हो चुका है। पाँच, उनके पाँव Astbal की ओर मुड़े, परंतु फाटक पर पहुंचकर उनको अपनी भूल प्रतीत हुई।
सोच विचार के लिए कहानी को एक बार फिर से पढ़िए और यहाँ दी गई पंक्ति के विषय में पता लगाकर अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। दोनों के आंसुओं का उस भूमि की मिट्टी पर परस्पर मेल हो गया। क, किस किस के आंसुओं का मेल हो गया था? ख, दोनों के आंसुओं में क्या अंतर था?
पृष्ठ संख्या इकतालीस, दिनचर्या। क, कहानी पढ़कर आप Baba Bharti के जीवन के विषय में बहुत कुछ जान चुके हैं। अब आप कहानी के आधार पर Baba Bharti की दिनचर्या लिखिए। वे सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक क्या-क्या करते होंगे, लिखिए। इस काम में आप थोड़ा बहुत अपनी कल्पना का सहारा भी ले सकते हैं। ख, अब आप अपनी दिनचर्या भी लिखिए।
कहानी की रचना। क, इस कहानी की कौन-कौन सी बातें आपको पसंद आईं? आपस में चर्चा कीजिए। ख, कोई भी कहानी पाठक को तभी पसंद आती है जब उसे अच्छी तरह लिखा गया हो। लेखक कहानी को अच्छी तरह लिखने के लिए अनेक बातों का ध्यान रखते हैं, जैसे शब्द, वाक्य, संवाद आदि।
इस कहानी में आए संवादों के विषय में अपने विचार लिखें।
मुहावरे कहानी से क कहानी से चुनकर कुछ मुहावरे यहाँ दिए गए हैं। लट्टू होना, हृदय पर saanp लोटना, फूले न समाना, मुँह मोड़ लेना, मुख खिल जाना, न्योछावर कर देना। कहानी में इन्हें खोजकर इनका प्रयोग समझिए। ख अब इनका प्रयोग करते हुए अपने मन से नए वाक्य बनाइए।
कैसे कैसे पात्र। इस कहानी में तीन मुख्य पात्र हैं, Baba Bharti, डाकू Khdak singh और Sultaan Ghoda. इनके गुणों को बताने वाले शब्दों से दिए गए शब्द चित्रों को पूरा कीजिए।
पृष्ठ संख्या बयालीस।
इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में जो चित्र है, उसमें बीच में सूर्य के चित्र के चारों ओर बादल के चित्र हैं। सूर्य के बीचों बीच लिखा है Baba Bharti और दिए गए एक बादल में लिखा है दयालु, यानी Baba Bharti की एक विशेषता थी कि वो दयालु थे। ऐसे ही उनकी और विशेषताएँ ढूंढकर इन रिक्त बादलों को पूरा कीजिए। इसी पृष्ठ के मध्य भाग में ऐसा ही मिलता-जुलता एक और चित्र है, जिसमें बीच के सूर्य में लिखा हुआ है डाकू Khdak singh और उसके आसपास के रिक्त बादलों में से एक में लिखा है बाहुबली। इसका ये अर्थ हुआ कि डाकू Khdak singh की एक विशेषता ये थी कि वो बाहुबली था। पाठ में से डाकू Khdak singh की कुछ अन्य विशेषताएँ खोजकर इन रिक्त बादलों को भरिए। इस पृष्ठ के सबसे निचले भाग में ऐसा ही मिलता-जुलता एक चित्र है, जिसके बीच के सूर्य में लिखा है Sultaan Ghoda और उसके आसपास के रिक्त बादलों में से एक के अंदर लिखा है सुंदर, यानी Sultaan Ghoda बड़ा सुंदर था, ये उसकी एक विशेषता थी। उसकी अन्य कौन-कौन सी विशेषताएँ थी वो ढूंढकर पाठ में से उन्हें ढूंढकर इन रिक्त बादलों को भरिए।
पृष्ठ संख्या तिरतालीस।
आपने जो शब्द लिखे हैं वे किसी की विशेषता, गुण और प्रकृति के बारे में बताने के लिए उपयोग में लाए जाते हैं। ऐसे शब्दों को विशेषण कहते हैं।
पाठ से आगे, Sultaan की कहानी। मान लीजिए ये कहानी Sultaan सुना रहा है, तब कहानी कैसे आगे बढ़ती? स्वयं को Sultaan के स्थान पर रखकर कहानी बनाइए। संकेत, आप कहानी को इस प्रकार बढ़ा सकते हैं। मेरा नाम Sultaan है, मैं एक Ghoda हूँ। मन के भाव। क, कहानी में से चुनकर कुछ शब्द नीचे दिए गए हैं। बताइए, कहानी में कौन, कब, कैसा अनुभव कर रहा था? चकित, अधीर, डर, प्रसन्नता, करुणा, निराशा। ख, आप उपर्युक्त भावों को कब कब अनुभव करते हैं? ऑप्शन, आप इन भावों को कब कब अनुभव करते हैं? लिखिए। संकेत, जैसे गली में किसी कुत्ते को देखकर डर या प्रसन्नता या करुणा आदि का अनुभव करना।
इस पृष्ठ के निचले भाग में एक चित्र दिया गया है, जिसमें एक बालिका और कुछ पालतू पशु हैं। वो आपस में अपने मनोभाव ज़ाहिर कर रहे हैं।
पृष्ठ संख्या चवालीस। झरोखे से। आप जानते ही हैं कि लेखक सुदर्शन ने अनेक कविताएँ भी लिखी हैं। आइए उनकी लिखी एक कविता पढ़ते हैं। कविता का शीर्षक है, वो चली हवा। वो चली हवा, वो चली हवा, ना तू देखे ना मैं देखूँ, पर पत्तों ने तो देख लिया, वरना वो खुशी मनाते क्यों? वो चली हवा, वो चली हवा। कवि सुदर्शन। साझी समझ। आपको इस कविता में क्या अच्छा लगा? आपस में चर्चा कीजिए और अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए।
इस पृष्ठ के मध्य भाग में दाईं ओर एक चित्र है, जिसमें कुछ बच्चे हैं, एक नदी है, नदी के पीछे पहाड़ हैं और कुछ पेड़ हैं। मुख्य बच्चे के गले में एक गमछा लटक रहा है, जो कि हवा के बहने से उड़ रहा है। साथ ही नदी के अंदर एक किश्ती है, जिसके अंदर लगा पर्दा भी उड़ रहा है। इससे पता लग रहा है कि हवा ज़ोर से चल रही है।
खोजबीन के लिए सुदर्शन की कुछ अन्य रचनाएँ पुस्तक में दिए गए क्यूआर कोड या इंटरनेट या पुस्तकालय की सहायता से पढ़ें, देखें व समझें।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar. वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और ममता मलकानी, ध्वन्यांकन मंजू कुमारी, निर्माण सहयोग कुसुमलता और चेतना शर्मा, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.